मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने प्रधानमंत्री मोदी के सागर दौरे को लेकर कहा कि 12 अगस्त को प्रधानमंत्री मोदी संत रविदास जी के स्मारक का भूमि पूजन करेंगे। इसके साथ ही वह वियना रिफाइनरी विस्तारीकरण के काम का शिलान्यास भी करेंगे।
मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने कहा कि अभी पूरे प्रदेश में संत रविदास समरसता यात्राएं चल रही हैं। आपको ध्यान होगा कि संत रविदास जी की जयंती के अवसर पर सागर में ही आयोजित कार्यक्रम में हमने ये घोषणा की थी कि सागर जिले के बड़तुमा में संत रविदास जी का लगभग 100 करोड़ रुपए की लागत का भव्य मंदिर बनेगा। अब इस मंदिर का भूमि पूजन प्रधानमंत्री narendra modi करेंगे।
हमारे प्रधानमंत्री श्रीमान narendra modi जी 12 अगस्त को पुनः madhyapradesh पधार रहे हैं। अभी पूरे प्रदेश में संत रविदास जी समरसता यात्राएं चल रही है और आपको ध्यान होगा संत रविदास जी की जयंती के अवसर पर सागर में ही आयोजित कार्यक्रम में हमने ये घोषित किया था कि सागर जिले में सागर के पास बड़तूमा में संत रविदास जी का भव्य मंदिर विशाल स्मारक बनेगा, लगभग 100 करोड़ रुपए की लागत का। और मुझे बताते हुए प्रसन्नता है, एक तरफ संत रविदास जी के समरसता के संदेश को देते हुए 12 तारीख को ही सागर बड़तूमा में होगा, वहीं संत रविदास जी के स्मारक का भूमि पूजन करने स्वयं प्रधानमंत्री श्रीमान narendra modi जी पधार रहे।
मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने कहा कि madhyapradesh में बीपीसीएल की रिफाइनरी 2011 से कार्यरत है। अब उसका विस्तारीकरण करके पेट्रोकेमिकल का निर्माण भी किया जाएगा। बीपीसीएल इस परियोजना पर लगभग 50,000 करोड़ रुपए खर्च करेगी। बीपीसीएल ने जो सुविधाएं और टैक्स में छूट madhyapradesh सरकार से मांगी थी वो हमने सारी दे दी है। अब वीना रिफाइनरी के विस्तारीकरण का समय आ गया है, इसलिए प्रधानमंत्री के शुभ हाथों से विस्तारीकरण के काम का भी शिलान्यास और भूमि पूजन होगा।
बीपीसीएल की रिफाइनरी madhyapradesh में 2011 से कार्यरत है। अब उसका विस्तारीकरण करके वहां पेट्रोकेमिकल का निर्माण भी किया जाएगा और बीपीसीएल इस परियोजना पर लगभग 50,000 करोड़ रुपया खर्चा करेगी। madhyapradesh सरकार से कई टैक्स में छूट और सुविधाएं जो बीपीसीएल ने मांगी थी वो हमने सारी दे दी है और अब वीना रिफाइनरी के विस्तारीकरण का समय आ गया है, इसलिए प्रधानमंत्री जी के शुभ हाथों से विस्तारीकरण के काम का भी शिलान्यास, भूमि पूजन करवाया जाएगा।